ईडी ने बताया है कि कल देर शाम जारी एक आधिकारिक बयान में संघीय एजेंसी ने कहा कि इसके, इसने आरोपियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने के लिए स्थानीय पुलिस में एक शिकायत दी है और ईडी की टीम पर उस वक्त हमला किया गया जब वो राशन वितरण घोटाले के सिलसिले में उत्तर 24 परगना स्थित संदेशखली में तृणमूल कांग्रेस नेता शेख शाहजहां के आवास पर तलाशी लेने पहुंची थी। एजेंसी ने अपने बयान में कहा है कि ईडी अधिकारियों की ड्यूटी के दौरान उन पर भीड़ ने हमला कर दिया। संदेह है कि शेख और उनके सहयोगियों के उकसावे पर भीड़ ने ऐसा किया और तीन अधिकारियों को गंभीर चोटें आई क्योंकि भीड़ जान लेने के मकसद से ईडी अधिकारियों की ओर बढ़ रही थी। ईडी ने आगे बताया कि घायल अधिकारियों का एक अस्पताल में इलाज हो रहा है। संघीय एजेंसी ने कहा कि अन्य अधिकारियों को अपनी जान बचाने के लिए तलाशी लिए बगैर ही मौके से भागना पड़ा क्योंकि भीड़ बहुत ज्यादा हिंसक हो गई थी और यहां तक कि उसने अधिकारियों का पीछा भी किया ताकि उन्हें अपना आधिकारिक कार्य करने से रोक सके। एजेंसी ने अपने बयान में यह भी जानकारी दी है कि भीड़ ने ईडी अधिकारियों के मोबाइल फोन्स, लैपटॉप, नकदी, यहां तक कि बटुआ जैसी निजी चीजें भी छीन ली और सरकारी चीजें भी लूट ली। एजेंसी ने बताया कि दोषियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर कार्रवाई के लिए क्षेत्राधिकार रखने वाले पुलिस थाने में जरूरी शिकायत दे दी गई है। तलाशी टीम जैसे ही शेख के आवास पर पहुंची थी, दरवाजा अंदर से बंद पाया गया और उन्होंने इसे खोलने से इनकार कर दिया। एजेंसी ने यह भी बताया कि इसके अधिकारियों ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ के कर्मियों की मदद से दरवाजा खुलवाने की कोशिश की और एजेंसी ने अपने बयान में बताया कि उस वक्त उनके मोबाइल फोन के लोकेशन से यह संकेत मिला कि वो घर के अंदर ही थे। इसके बाद आधे घंटे के अंदर करीब 800 से 1000 लोगों की भीड़ ने ईडी की टीम पर धावा बोल दिया और उनकी ओर बढ़ना शुरू कर दिया। भीड़ में शामिल लोगों के हाथों में लाठी, पत्थर, ईंट आदि थी। उन्होंने ईडी अधिकारियों और सीआरपीएफ कर्मियों को घेर लिया। एजेंसी ने बताया कि अचानक भीड़ ने ईडी अधिकारियों और सीआरपीएफ कर्मियों पर हमला करना शुरू कर दिया। उन पर पथराव किया गया और अधिकारियों और सीआरपीएफ के 27 कर्मियों पर लाठियों से भी हमला हुआ है। ईडी अधिकारियों के खिलाफ नारेबाजी की गई और ईडी ने कहा कि भीड़ ने अधिकारियों और सुरक्षा कर्मियों के वाहनों को क्षतिग्रस्त कर दिया। एजेंसी के अधिकारियों ने बताया है कि प्रदेश के 24 परगना जिले में कल जब छापेमारी के दौरान भीड़ के हमले में इसके अधिकारियों को गंभीर चोटें आई और मोबाइल फोन और बटुआ जैसी चीजें भी लूट ली गई। तो देर शाम एक आधिकारिक बयान में ये कहा गया ईडी की तरफ से कि आरोपियों के खिलाफ हमने एफआईआर दर्ज करा दी है, स्थानीय पुलिस में शिकायत दे दी है और ईडी की टीम पर उस वक्त हमला कर दिया गया था जब राशन वितरण घोटाले के सिलसिले में ये उत्तर 24 परगना स्थित संदेशखली में तृणमूल कांग्रेस नेता शेख शाहजहां के आवास पर तलाशी लेने पहुंचे थे। इस बड़ी खबर से जुड़ी हुई सभी अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचाएंगे। क्या कुछ इस पर आगे कार्रवाई होगी, क्या स्थिति है, जो घायल अधिकारी हैं उन वो क्या बयान देते हैं, ये सभी अपडेट्स आपको Amar Ujala डॉट कॉम पर मिलेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगली बड़ी खबर का रुख करते हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।